हेलो दोस्तो राधे राधे कैसे हैं आप आई हो पच्छे ही होंगे आज हम आपको बना कर दिखाएंगे चावल के आटे से एक टेस्टी नास्ता तो आईए शुरू करते हैं हमने इसमें एक कप चावल लिया है और इसमें थोड़ा स्वात के इंसर नमक डाल देंगे और थोड़ा जीरा पॉडर और काली मिर्च पॉडर और ये एकदम गरम पानी हमने लिया है इसको भी हम इसमें डाल देंगे ये पानी बहुत गरम है तो हम इसको किसी चम्मच किसा हाता से मिला लेंगे अब ये ठेंडा हो चुका है अब हम इसको हाथ से अच्छी तरह से गूत लेंगे अब हम इसको कुजदेर के लिए सेठ होने के लिए रख देंगे अब हमने तेल गरम करने के लिए रख दिया है तेल गरम हो चुका है हमने इसमें हरी मिर्च भी डाल दिया है अब हम इसमें जो लसन और प्याज का पेश्ट बना के रखा था उसको भी डाल देंगे इसको अच्छी तरह से भूल लेंगे अब हम इसमें हल्दी डाल देंगे एक चम्मच और ये जो टमाटर ग्राइंड करके रखा था हमने ये दो बड़े टमाटर हैं इसको हम इसमें डाल देंगे अब ये टमाटर भी अच्छी तरह से भून चुका है अब हम इसमें ये उबले हुए मैश किये हुए आलू को डाल देंगे और अच्छी तरह से मिला देंगे अब हम इसमें नमक डाल कर मिला लेंगे तो ये देखिए ये आटा अच्छी तरह से सेट हो चुका है अब हम इसको थोड़ा और गूत लेंगे थोड़ा हाथ में तेल लेकर अच्छी तरह से इसको गूत लेंगे अब हम एक बरतन में पानी गरम करने के लिए रख देंगे और इसके उपर एक जालीदार बरतन रख देंगे अब हम इसको इतना बड़ा इसका डो ले लेंगे अब इसको हम बेल लेंगे इस तरह से इसका रोटी बना लेंगे तो यह देखिए हमने रोटी को अच्छी तरह से बेल लिया है अब हम इसके उपर जो आलू का मसाला बनाए थे उसको डाल देंगे और इसको इस तरह से फैला लेंगे और मेरे पास थोड़े से उबले हुए चैने थे तो इसको भी मैं इसमें डाल दूंगी इससे इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा और अब हम इसको इस तरह से फोल्ड कर देंगे यह देखिए और अब उपर से इसको थोड़ा सा प्रेस कर देंगे अब यह भाप निकलने लग गया है पानी एकदम गरम होने लग गया है अब हम इसको इसको इसके उपर रख देंगे और इसके उपर थोड़ा सा तेल लगा देंगे क्योंकि हम इसको फ्राई नहीं करने वाले हैं इसलिए अभी लगा रहे हैं तेल और इसको ढखकर अब हम 10 से 15 मिनट तक पकने देंगे तो इसको पकते हुए 15 मिनट हो चुके हैं अब देख लेते हैं इसको ये देखिए अच्छी तरह से पक गया है और अब हम गैस का फ्लेम बन कर देंगे अब हम इसको चाकु से इस तरह से काट लेंगे तो ये देखिए दोस्तों हमारा चावल के आटे का नास्ता बिल्कुल तैयार है बहुत ही टेस्टी लगता है अब इसको जरूर ट्राइए और हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक है है। लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद राधे राधी